हेलो, हाय, आदाब, नमस्कार सम्मानित साथियों, welcome to YouTube channel TET point Mohammad Yusuf Ali के संग। आज हम बातचीत करने जा रहे हैं भारत निर्वाचन आयोग का नया आदेश, गरुण ऐप से BLO करेंगे ऑनलाइन कार्य, लेकिन उसके लिए गरुण ऐप को डाउनलोड करना होगा और उसके बाद लॉगिन करना होगा। इसको आज हम करके बताएंगे, साथ ही इसके मुख्य कार्य भी बताएंगे। और इसके पश्चात इसके पश्चात अगली वीडियो में हम फॉर्म छः सात आठ लाइव फॉर्म भर के बताएंगे और अन्य कार्य भी इसके हम बताते चलेंगे। यदि आपको वीडियो पसंद आए तो लाइक करें, सब्सक्राइब अवश्य करें और आप शेयर भी कर सकते हैं। शेयर करने से ज्ञान घटता नहीं, ज्ञान बढ़ता है। और यदि आप हमारे YouTube चैनल के व्हाट्सएप ग्रुप और टेलीग्राम ग्रुप से जुड़ना चाहते हैं तो आप हमारी वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जाकर के लिंक के माध्यम से जुड़ सकते हैं। तो चलते हैं प्ले स्टोर की तरफ डाउनलोड करने के लिए गरुण ऐप। अब हम यहाँ से प्ले स्टोर में जाएंगे और प्ले स्टोर सर्च बार में लिखेंगे गरुण ऐप, जी ए आर। तो ये गरुण ऐप आ गया है, तो इसको हम यहाँ पे कर देंगे, लिख देंगे। और अब करेंगे हम इंस्टॉल, इसको हम क्लिक कर देंगे। छोटी एमबी का है, ज़्यादा आठ पॉइंट फिफ्टी टू पॉइंट का है, तो ज़्यादा बड़ा नहीं है, जल्दी इंस्टॉल हो जाएगा। लीजिए, हो चुका है। अब हम इसको ओपन करेंगे। ओपन करने पर अलाउ करेंगे और allow only while using the app करेंगे को टच करेंगे। उसके बाद फिर हम अलाउ को क्लिक करेंगे। अब हम डाउनलोड हो चुका है हमारा ऐप। अब हम करेंगे लॉगिन। अब यहाँ पर हम सबसे पहले जिस स्टेट में आप रह रहे हैं उसको आप सेलेक्ट करेंगे। तो यहाँ हम सेलेक्ट करेंगे उत्तर प्रदेश। उसके बाद यहाँ पर सेलेक्ट असेंबली करेंगे। सेलेक्ट असेंबली में हम जाएंगे, जो भी आपकी असेंबली लगती है उस असेंबली को यहाँ पर आप सेलेक्ट करेंगे। जो भी आपका लगता है उसको आप यहाँ पर सेलेक्ट करेंगे। तो मैं यहाँ पर करूँगा मेरठ साउथ। उसके पश्चात थर्ड ऑप्शन आता है पार्ट नंबर। यहाँ पार्ट नंबर में आप बूथ संख्या लिखेंगे।
और यहाँ पर लिखेंगे आप मोबाइल नंबर। यहाँ पर ध्यान देने योग्य बात यह है कि जो आपका रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर है, जो आपने तहसील में लिखवाया हुआ है सुपरवाइज़र के माध्यम से या सीधा आपने जो भी आपने तहसील में लिखवा रखा है, रजिस्टर्ड करवा रखा है, आप उसी नंबर को यहाँ पर अंकित करेंगे। हो सकता है कि आप भूल जाएं तो आप इसको एक, एक या दो नंबर आप हो सकता है ज़्यादा इस्तेमाल करते हो तो उन्हीं को आप पलट कर देख लीजिए। तो यहाँ पर रजिस्टर्ड नंबर ही को ही आप अंकित करेंगे। तो मैं यहाँ नंबर अंकित कर चुका हूँ और अब नीचे आते हैं यहाँ पासवर्ड। यहाँ पासवर्ड में एक चीज़ आप ध्यान रखेंगे, यहाँ पासवर्ड आप स्वयं क्रिएट नहीं करेंगे। जो आपका मोबाइल नंबर वहाँ पर रजिस्टर्ड है उसी नंबर को आप यहाँ पासवर्ड बनाएंगे। सत्तानवे अट्ठावन सत्तानवे बहत्तर उनचास। इसके पश्चात आपको यहाँ दिख रहा होगा गेट ओ टी पी। अब आपको यहाँ इसको टच करेंगे, क्लिक करेंगे तो आपको एक ओ टी पी प्राप्त होगा। और ओ टी पी आने पर यहाँ पर देखिए, अब आप ओ टी पी भरेंगे। इकहत्तर इकहत्तर छियासठ इकसठ। चाहे आप कॉपी भी कर सकते हैं। इकहत्तर छियासठ हो चुका है। अब हम इसको ओके कर देंगे। ओके करने के बाद आपका इस प्रकार का इमेज आएगी और यहाँ पर ये प्रोसेस चल रही है। प्रोसेस होने पर यहाँ आप जो ये सबमिट बटन दिखाई दे रहा है इसको आप अलाउ कर देंगे। ऊपर लिखा होगा भारत निर्वाचन आयोग, election commission of India, device, और इस प्रकार से ये camera, location, internet, available storage, available RAM, memory, Android age और कैरियर, डिवाइस मॉडल और इलेक्ट्रॉनिक्स डाटा, इस प्रकार से ये पूरा रिकॉर्ड यहाँ पर आ जाता है। अब आप यहाँ पर इस चीज़ को देख लेंगे कि आपको क्या-क्या चीज़ यहाँ पर मिल रही है। और अब यहाँ पर आप सबमिट को क्लिक करेंगे। सबमिट को क्लिक करने के पश्चात इस प्रकार का आपके सामने इंटरफेस आएगा और यहाँ पर आप गरुण ऐप के डैशबोर्ड पर आ चुके हैं, पेज पर आ चुके हैं। यहाँ पर आप देख रहे होंगे ये टोटल फॉर्म, यहाँ पर ये टोटल फॉर्म लिखा हुआ है। तो टोटल फॉर्म ये जब जीरो तब तक दिखाएगा जब तक आप कोई भी फॉर्म नहीं भरेंगे। जब आप form six, form six A, form seven, form eight और फॉर्म एट ए नहीं भर देते हैं तब तक जीरो दिखाएगा। और जब आप कोई भी फॉर्म फॉर्म सिक्स भर देंगे तो यहाँ पर उसकी संख्या दिखाएगा और फॉर्म सिक्स ए दिखा भरेंगे तो आप इसकी यहाँ संख्या दिखाएगा। और फॉर्म सेवन की आप जितने भी आप फॉर्म भरेंगे वो यहाँ पर दिखाएगा और फॉर्म एट जितने भी आप भरेंगे यहाँ पर दिखाएगा और फॉर्म एट ए के जितने भी आप फॉर्म भरेंगे आप उसको यहाँ पर देखेंगे। इस प्रकार से यहाँ पर ये रिकॉर्ड होता चला जाता है। और यहाँ पर हम सभी फॉर्म छः सात आठ सभी को ऑनलाइन ही भरेंगे। और <clears throat> अगली वीडियो में हम फॉर्म छः सात आठ फॉर्म भर के दिखाएंगे। और यहाँ पर आप नीचे देख रहे होंगे, नीचे यहाँ पर यहाँ पर आप देख रहे होंगे ये, ये टोटल यहाँ पर आ जाता है पुरुष आपके बूथ पर टोटल संख्या कितनी है आठ सौ बासठ, उसमें पुरुष कितने हैं पाँच सौ तेरह और महिलाएं कितनी हैं तीन सौ उनचास और जो न्यूट्रल वे वैसे होते हैं उनको नपुंसक होते हैं उनको ये जीरो है। तो इस प्रकार से ये यहाँ पर डाटा आ जाता है। और जब form received within seven days तो ये यहाँ पर आपकी ये सात दिन का रिकॉर्ड होता है यहाँ पर। और अब और अब आप लेफ़्ट कॉर्नर में ऊपर तीन लाइन चमक रही होंगी, आप उसको क्लिक करेंगे। क्लिक करने के, के बाद आप यहाँ BLO प्रोफाइल चमक रहा होगा नीचे, इसको आप क्लिक करेंगे। यहाँ पर इसको आप क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद यहाँ आप चाहें तो यहाँ पर इसको अपडेट कर सकते हैं। यहाँ पर आप ईमेल आईडी भर सकते हैं और यहाँ पर आप एड्रेस भर सकते हैं, जहाँ पर आपका बूथ है वहाँ का भर सकते हैं। G H O S I Ghosi, P U R Ghosipur और Meerut M R T Meerut भर सकते हैं। और यहाँ पर आप चाहें तो इमेज भी यहाँ पर आप ऊपर नो इमेज लिखा हुआ है, तो यदि आप चाहें तो सीधा कैमरे से भी फ़ोटो लेकर इमेज ले सकते हैं और चाहें तो आप यहाँ पर उसमें भी गैलरी से भी ले सकते हैं। तो यहाँ पर पूरा आ जाता है, डेजिग्नेशन आ जाता है, BLO और एड्रेस भी आ जाता है और बूथ नंबर भी आ जाता है आपका। और इस प्रकार से आप यदि उसके बाद आप अपडेट को करेंगे तो यहाँ पर प्लीज़ एंटर ईमेल आईडी है और ईमेल आईडी आप भरेंगे तो ये अपडेट हो जाएगा। आप चलते हैं कि फॉर्म किस प्रकार से भर सकते हैं। देखिए हम अब आपको लेकर चलते हैं फॉर्म सिक्स की तरफ। फॉर्म सिक्स किस प्रकार से करते हैं, हम इसको यहाँ से फॉर्म सिक्स के ऊपर ही हमने क्लिक किया है और यहाँ पर आ रहा है new form total checklist new no data found. तो यहाँ पर आप न्यू फॉर्म को क्लिक करेंगे तो इस प्रकार से फॉर्म खुलकर आ जाएगा। New voter <coughs> new voter registration form छः और शिफ्टिंग आउटसाइड असेंबली, तो फॉर्म छः इस प्रकार से यहाँ से भरेंगे, भर सकते हैं। और shift within assembly constituency form eight A और correction of entries form eight और डिलीट फॉर्म सेवन, इस प्रकार से हम यहाँ से फॉर्म भर सकते हैं। यहाँ पर अगर हम चाहें तो यहाँ से हम आगे का प्रोसेस बताएंगे, वो नेक्स्ट वीडियो में बताएंगे और पूरी प्रोसेस बताएंगे कि किस प्रकार से फॉर्म सिक्स भरा जाता है और लाइव करके दिखाएंगे। और सेवन एट ये जितने फॉर्म होते हैं और, और भी प्रक्रियाएं जितनी भी हैं हम आपको बताते चलेंगे। आपको यदि वीडियो पसंद आए तो लाइक करें, सब्सक्राइब अवश्य करें। TETPOINT by Mohammad Yusuf Ali. धन्यवाद।